गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने चैनल पर मेक Career Today पे। गाइस, आज मैं आप लोगों के लिए बहुत ही बढ़िया वैकेंसी लेकर आई हूँ। जैसे कि आप देख पा रहे होंगे tata motors, जी हाँ, tata motors recruitment 2022 निकल कर आई है काफ़ी सारी मल्टीपल पोस्ट के लिए। जी हाँ, अलग अलग सिटीज़ में, अलग अलग शहर में काफ़ी सारी वैकेंसीज निकल कर आई है। दस हज़ार तक की वैकेंसीज निकल कर आई है। अगर आप कम पढ़े लिखे हैं, ज़्यादा पढ़े लिखे नहीं हैं तो भी आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, आज की वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाली है। मैं आपको इस वीडियो में काफ़ी चीज़ें बताने वाली हूँ कि आप अप्लाई कैसे कर सकते हैं और साथ ही में कितना सैलरी पैकेज आपकी कंपनी दे सकती हैं। तो tata motors की बात कर रहे हैं तो tata motors जो ऑर्गेनाइजेशन है काफ़ी बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है। यहाँ पे काफ़ी लोग वर्किंग है, बहुत सारे अलग अलग सिटीज़ पे प्लांट हेड है, बहुत सारी लोकेशन पर ब्रांचेस है। ऐसी कंपनी आपको अच्छा ही पैकेज प्रोवाइड करेगी। अगर आप कम पढ़े लिखे हैं, टेंथ ट्वेल्थ ग्रेजुएट से लेकर पोस्ट ग्रेजुएट तक सारी वैकेंसी यहाँ पर अवेलेबल है। जी हाँ दोस्तों, सो वीडियो काफ़ी मज़ेदार होने वाली है। वीडियो को शुरुआत करने से पहले मैं आपसे निवेदन करूंगी, प्लीज़ आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और लाइक भी कीजिए अगर वीडियो पसंद आए तो, क्योंकि ये चैनल आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है आने वाले दिनों में। अगर आप इंडिया में कहीं पे भी जॉब सर्च कर रहे हैं तो ये चैनल आप लोगों के लिए है। जी हाँ, कौन कौन सी कंपनी में कहाँ कहाँ पर वैकेंसीज निकल कर आई है आपको इस चैनल के ज़रिए से पता लगेगा। तो ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हैं, करते हैं अपनी वीडियो को start on my computer screen. जैसे कि यहाँ देख पा रहे हैं tata motors recruitment 2022 apply online for multiple post, यानी कि बहुत सारी मल्टीपल पोस्ट निकल कर आई हैं। नीचे यहाँ पे देख रहे हैं ये tata motors जो 2022 और 2023 दोनों के लिए है। जी हाँ, इस साल और अगले साल तक की यहाँ पे वैकेंसी निकल कर आई है tata motors में। अब नीचे यहाँ पे शॉर्ट इन्फॉर्मेशन देखते हैं। शॉर्ट इन्फॉर्मेशन इसे ज़रूर पढ़िएगा, ये भी बहुत ज़रूरी होता है। इसमें tata motors के बारे में बताया गया है, एक Indian multinational automotive manufacturing company है और जिसका हेडक्वार्टर मुंबई में है। तो ये सारी चीज़ें हैं, यहाँ पे आप इसे पढ़ सकते हैं। अब नीचे जाते हैं, बात करते हैं tata motors लिमिटेड recruitment की डिटेल इन्फॉर्मेशन में। कंपनी का नाम जैसे कि मैंने आपको बताया tata motors लिमिटेड है, जो कि एक गाड़ियों का और एक व्हीकल्स का यानी कि ब्रांड है। और अब नीचे अप्लाई मोड क्या रहेगा, ऑनलाइन। जी हाँ, ऑनलाइन ही अप्लाई इसे कर सकते हैं, कोई भी फीस की रिक्वायरमेंट नहीं है। जैसे कि यहाँ देख रहे हैं बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट इसे अप्लाई कर सकते हैं, कोई फीस की रिक्वायरमेंट नहीं है, hundred percent free of cost आप अप्लाई कर सकते हैं। कोई कंसल्टेंसी से पैसे नहीं देने हैं आपको, कोई हिडन चार्जेस नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट अप्लाई कर सकते हैं।
अब नीचे बात करते हैं यहाँ पे पोस्ट एंड लोकेशन की, यानी कौन कौन सी पोस्ट कहाँ कहाँ पर निकल कर आई है। तो यहाँ पे सीनियर मैनेजर की मैन्युफैक्चरिंग में निकल कर आई है, इंडिया सीवी पिंपरी पुणे प्लांट में। जी हाँ, सीनियर मैनेजर की पोस्ट निकल कर आई है मैन्युफैक्चरिंग में पिंपरी पुणे में। और यहाँ पे S M T A D S की है पिंपरी पुणे प्लांट में। इंजीनियर की है यहाँ पे देख पा रहे सॉफ्टवेयर आर्किटेक्ट, वो भी पुणे में है। चिंचवाड़ प्लांट में सीनियर मैनेजर एप्लीकेशन इंजीनियर की है। यहाँ पे काफ़ी सारी वैकेंसीज है, आप देख रहे होंगे बहुत सारी वैकेंसीज है यहाँ पे मल्टीपल, जैसे कि मैंने आपको बताया था शुरुआत में कि मल्टीपल पोस्ट निकल कर आई है 2022 और 2023 के लिए। तो आप इसे अपनी लोकेशन के हिसाब से और अपने स्किल्स के हिसाब से आप अप्लाई कर सकते हैं। जैसे कि यहाँ जमशेदपुर के रहने वाले हैं तो आप इसमें ओ डी टी टीम में अप्लाई कर सकते हैं। पिंपरी के रहने वाले हैं रियलिबिटी इंजीनियर में आप अप्लाई इसे कर सकते हैं। और यहाँ पे हम टोटल पोस्ट की बात करेंगे तो 9000 यानी कि nine thousand five ninety seven post निकल कर आई है, यानी कि 10,000 के करीब पोस्ट निकल कर आई है यहाँ पे। कौन कौन अप्लाई कर सकता है इसे? इंडिया के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। अगर इंडिया के कहीं के भी रहने वाले हैं तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। महिला पुरुष दोनों ही अप्लाई कर सकते हैं। और यहाँ पे एक्सपीरियंस क्या चाहिए होगा? अगर आप fresher हैं, किसी भी चीज़ के एक्सपीरियंस नहीं है तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करते हैं तो एज लिमिट यहाँ पे मिनिमम 18 साल की है और मैक्सिमम 39 ईयर्स, यानी कि अगर आप 18 साल के हो चुके हैं तो आप इसे अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, एज रिलैक्सेशन में एस सी एस टी पाँच साल रहेगा, ओ बी सी तीन साल रहेगा, एक्स सर्विसमैन दस साल रहेगा। एजुकेशन की बात करते हैं, मैंने आपको बताया दसवीं पास है या बारहवीं पास है तो भी आप अप्लाई कर सकते हैं। Graduation, BTech and post graduation, M B A, M T A तक सारी पोस्ट यहाँ पर अवेलेबल है। आप अपने एजुकेशन के हिसाब से इसे देख सकते हैं। एप्लीकेशन की बात करते हैं तो यहाँ पे जनरल ओबीसी की फ़ीस बिल्कुल फ्री है, एस सी एस टी की फ़ीस भी फ्री है, सबके लिए फ़ीस यहाँ पे फ्री रहेगी। डॉक्यूमेंट्स क्या क्या चाहिए होंगे? एजुकेशन का मार्कशीट चाहिए होगा, सर्टिफिकेट चाहिए होगा और साथ ही में आपका एक valid passport, Aadhaar card, like voter ID, PAN etcetera, ये चीज़ें चाहिए होंगी। पासपोर्ट साइज़ फोटोग्राफ, सिग्नेचर और एक रिज्यूमे आपका चाहिए होगा। ये सारी चीज़ें जो रहेगी वो डॉक्यूमेंट्स में आपकी रहेगी, ये आपको मैंडेटरी ही देना है। अब बात करते हैं सैलरी की। जी हाँ, tata Motors जैसी कंपनी सैलरी तो अच्छा प्रोवाइड करेगी ही, जैसे कि आप सब लोग जानते हैं, ठीक है। तो सैलरी आपको जो मिलेगी वो आपकी पोस्ट और क्वालिफिकेशन और एक्सपीरियंस के अकॉर्डिंग मिलेगी। सपोज़ अगर आप कौन सी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं, कितने पढ़े लिखे हैं आप, साथ में एक एक्सपीरियंस है या fresher है, उसके हिसाब से आपको सैलरी प्रोवाइड की जाएगी। ज़्यादा जानकारी के लिए आप इनके ऑफिशियल नोटिफिकेशन में जाके पढ़ सकते हैं। सो, दोस्तों, मैंने अभी तक आपको सारी चीज़ें डिस्कस कर दी हैं कि यहाँ पे सैलरी कितनी मिलेगी, डॉक्यूमेंट्स आपको क्या क्या चाहिए होंगे, एज आपकी कितनी होनी चाहिए, महिला पुरुष दोनों अप्लाई कर सकते हैं, टोटल पोस्ट कितनी निकल कर आई है। अब मैं आपको बताने जा रही हूँ इसे अप्लाई कैसे करना है। अप्लाई करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक शेयर किया है, उस पर आपको क्लिक करना है और जो भी पोस्ट के लिए अप्लाई करना चाह रहे हैं क्लिक करके आप अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, बहुत ही सरल तरीका मैंने आपको बताया है अप्लाई करने का। कोई भी दिक्कत आती है आप हमें कमेंट बॉक्स में शेयर कीजिएगा, हम जल्दी आपको रिप्लाई करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ एक लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब भी कीजिए अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।